हेलो गाइस आज मैं आपको बताने वाली हूँ पॉंडी चेरी टूर के बारे में हम बैंगलोर से पॉंडी चेरी जायते है इसलिए हमने एसी बस ली थी यह रात बार का सफर था हम दस बजे बस पे चड़ेते और सुबह साथ बजे हम पॉंडी चेरी पे उतर गएते बस काफी अच्छी थी पस हमने एसी ओन किया और हम सो गए अब हम मिलेंगे आपसे अगली सुबह पॉंडी चेरी में सुबह के साथ बज गए थे और हम पॉंडी चेरी पहुंच गए थे वह वहां का फर्स्ट रव्यू था हम जल्दी पहुंच गए थे चैक इन का टाइम था बारा बजे इसलिए हमने टूविलर बुक की और हम निकल गए सड़कों पर सबसे पहले हमने यहां पर एक्स्टोर करना चाहा रॉक बीच तो हम वहीं के लिए निकले हैं और हम पहुंच गए हैं अब यह रॉक बीच रॉक बीच में बहुत ज़्यादा गर्मी थी और लहरे बहुत ज़्यादा तेज थी कोई भी पानी में ज़्यादा जान यह था सब साइड में ही खड़े थे और हम तो बहुत ही दूर खड़े थे क्योंकि जब आपके पास बेबी होता है तब आपने साइड चीजे बहुत अबॉइट करते है अगर थोड़ा कम पानी होता तो शायद में बेबी को भी ले जाती बट पानी की वेवस बहुत ज़्यादा तेज थी तो हमने अबॉइट किया बस हमने साइड में कुछ फोटो क्लेक करी बीच के साइड में खूब सुन्दर प्रेड था तो हमने अपनी फोटो क्लेक की उसके बाद फिर हम बागे म्यूजियम के लिए चले गए म्यूजियम में बहुत सारी मूर्तियां थी जो बहुत सालों पुरानी थी हजारों साल पुरानी किसी में दस अजार लिखा था किसी में कुछ लिखा था तो ही तो ऐसा लग रहा था जैसे भगवान के भी पहले बनी हुई हो मूर्तियां भगवान बीन के बाद आए हो इतना टाइम लिखा हुआ था उस पे चोल वंज और भी जो थे उन सब ने ये मूर्तियां बगएरा बनाई थे बस वहां से फिर हम निकल गए लंच के लिए दस पॉर्ट रेस्टरॉँ में वहां का इंटीरियर बहुत अच्छा था वहां पे हम ने पहले अपनी फोटोस क्लिक कराई और उसके बार हमने वहां पे लंच किया हमने खाया वहां पे वाफल विद केरेमलाइज बनाईना एंड आइस क्रिम और फिर हमने खाया स्पिनिस लजानिया और इस्पिनिस लजानिया आप ट्रेम मत कीजेगा क्योंकि मुझे तो बिलकुल पसंद नहीं आया वाफल तो हम फिर भी खा लेते हैं यह जो आप देख रहे हैं यह वहां की रूफ टॉप से नजा राहे है बस वहां से फिर हम लपार्ण्ज कर के चले गए बीच की साइड्ड यह जौट बीच की साइड में ही था रेस्ट्राफरोन तो जो आस रेस्टरॉनluded यहां का बहुत फेमोस स्टैशू है और इसके बाजू में ही पब्लिक ट्वालेट है यह वो रेस्ट्राउ है जहां हमने अभी लंच किया था अधर स्पॉट बहुत अच्छा है यह रेस्ट्राउ इसका इंडिया बहुत अच्छा है और यहां पर ही बिल्डिंग्स है जिनके बहुत सुंदर सुंदर है बस हम थोड़ी देर फिर बीच की साइड बैठे और फिर वहां से हम चले गए एक एक स्पो में जो पास में ही था बाकी वहां पैसा कुछ मुझे यूनीक तो दिखा नहीं कुछ बस हमने वहां से मैगनेट लिया और हम आ गए फिर हम गए उडू अब उसे कैसे ही एकस्प्रो कर पाएंगे थोड़ा सा वॉक करें टू विलर पर गुमें तब हम उस शहर के बारे में अच्छे से जान पाते हैं तो हम निकल गए थे एक वॉक के लिए खेर हम बीच साइड ही चल रहे हैं भी तो बीच में घूमने के बाद हम चले गए डिनर के लिए वुट फायर पीज़ा खाने जो यहांगा बहुत फेमस है फिर वहां से हम होटल गए और सो गए फिर नेक्स डे हम निकले अपनी अगली डेस्टिनेशन के लिए सबसे पहले तो हम फ्रेंच कॉलोनी गए तो कि मैंने देखा था एक यलो हाउस जो बहुत ही सुंदर था लोग उसके सामने फोटो खिचाते हैं तो मुझे वो चाहिए था कि मैं भी उस घर के सामने जाके फोटो के चाहूं तो इसलिए हम उसे ढून रहे थे क्योंकि मैंने एक दिन पहले ही देखा था वो इधर के दर ही था सम्हाँ हमें वो मिल गया और वो घर नहीं था वो था एक होटेल वस होटेल के सामने हमने कुछ अच्छी अच्छी फोटोस के चेक अब ही हम फ्रेंच टाउन में थे फ्रेंच कॉलोनी में अब हम जा रहे हैं मंगरूर वहां करेंगे वोटिंग की लैट क्याओ अब हम आगय है मैंगरू फॉरस्त में मैंन्गरू फॉरस्त में चाल प्लेसेज हैं जो आपको बोटिंग करके लिए जाता है वहां पर और अंब प्लेसेज को देखने लकडी का पुल सा बना हुआ था तो हम उसे देखने चले गए देख सकते हैं आप यहां पर बहुत ही अच्छा है यह पुल है नीचे पानी है आजू बाजू पेड़ है बहुत मचा आती है इसमें यहां ट्री हाउस भी है जब सीड़ी है देखने वो ट्री हाउस के लिए है आपके पास भी छोटा बच्चा है तो आपके पास भी छोटा बच्चा है तो आप उसे पनी गोध में ही रखें क्योंकि यहां बीच बीच में इतने गैप है कि बच्चा अराम से वहां से गड़ सकता है तो आपको बच्चे को पूरी टाइम गोध में ही रखना चाहिए हमारी बोट आ चुकी है और अब हम जा रहे हैं बोट में बैट में हम बोट में बैट चुके हैं और अब हम निकल चुके हैं फिशिंग हाबर की तरफ फिशिंग हाबर में बहुत सारी बोट है जो लाइन से पार्क रहती है जैसे गाड़ी पार्क रहती है वैसे ही वहाँ पर उनकी फ्यूलिंग या जो भी रिपेमिंट का काम होता है वो सब होता है सुरी रिपेरिंग का काम जो होता है वो सवाह होता है यह आप देख सकते हैं फिर शाबर फिर शाबर के बाद हम देखने जाएंगे रिवर माउथ यह रिवर माउथ है बठा में जादा आगे नहीं रह जाया गया क्योंकि वहां पर फिर वेव देख हो रही थी और यहें पर हमारी बोड बहुत अलने लगी थी उसके बाद हम आगे मैंग्रोफ फॉरेस्ट में यह बहुत ही सुन्दर था इसके बाद हम आरिक मेडू में गए और वहां पर हमें खुब सभी फोटोस क्लिक कर रहें मैंग्रोफ से लोटने के बाद हम गए प्रोविडेंस मॉल जहां पर हमने लंच किया वहां पर लंच में हमने कुछ शेक्स मंगाएं और उसके अलावा हमने मॉमोस, चाउमन, मंचूरियन और गोली सोटा भी मंगाएं गोली सोटा मैंने फर्स टाइम ट्राय किया तो बहुत ही अमेजिंग था उसके बाद फिर हम वहां से चले गए एक और बीच में और वहां पर मैंने किया जिपलाइं जिपलाइं जब हम पहुचे तब बंद हो चुका था लेकिन मैंने रिक्वेस्ट किया कि हमें आज रात को ही निकलना है तो मुझे एक बार यह करने दे तो उन लोगों ने मुझे करने दिया और यह मैं फिर्स्ट एक्सपीरियंस तो जिपलाइं को और यह अमीजिंग था बहुत ही मज़ा है मुझे उसके बाद हम फ्रेंच अडिशे स्ट्राइक रेस्ट्रों में गए वहां हमने पीटा सैंविच ट्राइक किया सिनेमा ने और काड़े में गनाज श्ट्राइक किया और केश ट्राइक किया मुझे स्पाइसी फूट पसंद है तो उसमें से कोई भी चीज मुझे अच्छी नहीं लगी अगर आप पॉंडी चेरी जा रहे हैं तो दो दिन का टूर एनफ है उसमें आप सब कुछ एक्स्टोर कर सकते हैं आज के लिए वस इतना ही तब तक के लिए बाई